हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज की महामैराथन क्लास का हमारा जो चैप्टर है उसका नाम है सदिश अवकलन अर्थात वेक्टर डिफरेंशिएशन। डियर स्टूडेंट्स, ये बहुत ही आसान सा चैप्टर है और बहुत ही छोटा सा चैप्टर है। बहुत ही कम समय में आज की इस महामैराथन क्लास में इस चैप्टर का कंप्लीट निचोड़ आपको देने वाला हूं। देखो, अगर पढ़ाया जाए, सारी थ्योरी बताई जाए तो काफ़ी लेंदी हो सकता है, लेकिन मैंने इस चैप्टर का एकदम शॉर्ट में निचोड़ निकाला है। उस निचोड़ को बहुत ही आसानी से आप तक डिलीवर कर देंगे, हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाएगा और आपके एग्जाम में किसी प्रकार का कोई भी क्वेश्चन आएगा इस चैप्टर के बिहाफ पर आप आराम से सॉल्व कर लेंगे और आपको चाहिए ही क्या। तो आइए फटाफट से लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। लेकिन आज के इस लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले एक बार मैं आप लोगों को डांटना चाहता हूं। आप लोग लापरवाही बहुत ज़्यादा कर रहे हैं डियर स्टूडेंट्स। फर्स्ट डे की जब क्लास हुई थी तो वहां पर आप लोगों का एक्साइटमेंट ज़्यादा था, धीरे धीरे आप लोगों का एक्साइटमेंट कम हो रहा है। अगर ये एक्साइटमेंट कम हुआ तो आप लोगों के लिए प्रॉब्लम होगी, मैं पहले से बोल दे रहा हूं, ठीक है। आइए बाकी क्लास को स्टार्ट करते हैं। बाकी सभी लोग अपने लेक्चर को एक बार शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, लाइक कर दीजिए, तो हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, चैप्टर का नाम है सदिश अवकलन। अगर दोनों चीजों को अलग-अलग हम ब्रेक करके समझें, देखो डियर स्टूडेंट्स, आप सदिश के बारे में भी जानते हैं, अवकलन करना भी जानते हैं, दोनों को कंबाइन करके हम अवकलन करेंगे, उसको सदिश अवकलन कहा जाएगा। बहुत आसान होगा, अभी चुटकियों में मैं आप लोगों को समझा दूंगा, टेंशन मत लीजिए। डिफरेंशिएशन आप लोगों ने फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ा था, आपको अभी तक याद होगा। सिंपल डिफरेंशिएशन जो होता है, चेन रूल वगैरह सबको पता होगा, नहीं पता होगा तो आप पता कर लीजिएगा, यूट्यूब पे सर्च करिएगा chain rule of differentiation by DD mathematical solution, आपको जबरदस्त लेक्चर मिल जाएगा। तो आइए समझते हैं सदिश क्या होता है। आपको पता है जिसमें दिशा होती है, जैसे हम लिखते थे ना vector A is equal to two I cap है ना, plus three J cap plus four K cap, ऐसे हम लोग लिखते हैं। तो ये एक सदिश होता है। अवकलन कैसे किया जाता है आपको याद है, डी बाई डी एक्स ऐसा हम ऑपरेटर यूज करते थे। डी बाई डी एक्स का मतलब होता है एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन हो रहा है। डी बाई डी टी हम लोग यूज करते थे, इसका मतलब है टी के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन हो रहा है। तो डियर स्टूडेंट्स, आपको हम बताएं कि वेक्टर कैलकुलस एक पोर्शन है मैथमेटिक्स का, आप कह सकते हैं एक अलग ही पार्ट है, उसी के अंतर्गत इसको पढ़ा जाता है सदिश अवकलन। तो हम लोग सीखेंगे सदिश अवकलन क्या होता है। उसके पहले मैं आपको बताऊं कि एक सदिश फंक्शन क्या होता है, एक वेक्टर फंक्शन क्या होता है, मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूं, देखिएगा ध्यान से। सपोज करिए कोई फंक्शन है डियर स्टूडेंट्स, ध्यान दो, कोई फंक्शन है जिसके, अ, एक सिंपल सा बताता हूं आप लोग जिससे आसानी से समझ में आ जाए। जैसे सपोज करिए अब वेक्टर आर कहीं लिखा हुआ है, वेक्टर आर कहीं लिखा हुआ है और वेक्टर आर हमारे पास ऐसे लिखा है, देखिए T square plus five I cap या आई लिखा हुआ है, वेक्टर आई या आई कैप जो भी लिखा हो, और प्लस में यहाँ पर टू टी स्क्वायर जे लिखा हुआ है, ठीक है, वेक्टर जे ही लिख लीजिए, ठीक ना, और प्लस में यहाँ टी लिख करके के लिखा हुआ है वेक्टर। तो इस प्रकार का जो भी फंक्शन लिखा हुआ होता है उस फंक्शन को हम लोग वेक्टर फंक्शन कहते हैं। क्या कहते हैं? वेक्टर फंक्शन कहते हैं। सिंपल सा बता रहा हूं, वेक्टर फंक्शन कहते हैं। देखिए ध्यान से, यहां पर क्या है, देखिए आई जे और के के साथ सदैव कांस्टेंट लगा हुआ अभी तक हम लोगों ने देखा है। इसमें क्या होता है, आई और जे और के के साथ वेरिएबल वाला कोई फंक्शन होता है। जैसे आप देखोगे तो ये एक फंक्शन है F T equal to T square plus five, क्योंकि इसकी वैल्यू टी पर डिपेंड करती है। वैसे भी ये एक टी का फंक्शन है, वैसे ये भी एक क्या है, टी का फंक्शन है। तो जब आई जे और के जो कंपोनेंट्स है उनके साथ जब टी का कोई फंक्शन कंबाइन हो जाता है, उसके साथ लग जाता है, तो इस प्रकार के फंक्शन को, इस प्रकार के फलन को हम सदिश फलन के नाम से जानते हैं, वेक्टर फंक्शन के नाम से जानते हैं। ये मैंने आपको बहुत ही सिंपली डियर स्टूडेंट्स बताने का प्रयास किया है, बहुत ही आसान तरीके से मैंने आप सभी लोगों को इसको बताने का प्रयास किया है। अगर इसको हम थोड़ा सा समझाना चाहें आपको डिटेल में, तो इसको हम लोग कहेंगे dear students vector F T. क्या है, इस फंक्शन को, जैसे फंक्शन को एफ से दिखाते हैं, इसका मतलब ऊपर ऐसे एरो लग गया, इसका मतलब क्या हो गया, वो वेक्टर फंक्शन हो गया। किसका है, टी का है। कैसे है देखिए ध्यान से, जैसे ये एफ वन है तो वेक्टर एफ वन आई हो गया, ठीक, इसको क्या बोलेंगे, वेक्टर एफ टू फंक्शन है और यहां जे लिख दिया जाएगा, प्लस ये वेक्टर एफ थ्री है, फंक्शन है, और टी की जगह पे, और ये क्या हो जाएगा डियर स्टूडेंट्स, यहां पर के हो जाएगा। समझ में आ रही बात है आप लोगों को? तो इस तरीके से हम लोग वेक्टर फंक्शन को क्या करते हैं, लिखते हैं। अब हमें समझना है डियर स्टूडेंट्स कि वेक्टर फंक्शन को हम किस तरीके से डिफरेंशिएट करेंगे, वेक्टर फंक्शन को डिफरेंशिएट करने का तरीका क्या होता है। जैसे अगर एफ वन की बात करें तो यहाँ टी स्क्वायर प्लस फाइव है, एफ टू की बात करें टू टी स्क्वायर है, एफ थ्री की बात करें टी है। इसके साथ वेक्टर क्यों लग गया, क्योंकि ये वेक्टर फंक्शन है। समझ में आ रही बातें, बस ज्यादा डिटेल में नहीं समझाऊंगा, बाकी तो बहुत कुछ है। अब देखो ये एक वेक्टर फंक्शन है, लेकिन मान लीजिए कहीं पर कोई ऐसे वेक्टर फंक्शन लिखा हो और ऐसे आ जाए two i cap plus three J cap plus four K cap, इस तरीके से आ जाए, तो आप देखेंगे आई जे और के के जो कंपोनेंट्स हैं ये सारे कंपोनेंट्स कैसे हैं, कांस्टेंट हैं, इसलिए इसको वेक्टर कांस्टेंट फंक्शन कह सकते हैं या कांस्टेंट फंक्शन सीधे कह सकते हैं। और इस तरह के जितने भी फंक्शंस होते हैं उनका डिफरेंशिएशन जीरो होता है। पहले भी आप लोगों ने यही सीखा है डियर स्टूडेंट्स, किसी भी कांस्टेंट क्वांटिटी का डिफरेंशिएशन सदैव जीरो होता है, इसलिए जब कोई भी कांस्टेंट वेक्टर फंक्शन आएगा तो उसका भी डिफरेंशिएशन जीरो होगा। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक, इतनी बातें आप लोगों को समझ में आ गई।
अब हम लोग बात करते हैं कि किस तरीके से डिफरेंशिएशन किया जाता है। ठीक है, जैसे ये बताइए, जैसे सर आपके पास f x equal to x square है, आपको इसको डिफ्रेंशिएट करना है तो एक्स के रिस्पेक्ट में क्या लिखोगे, d by d x of f x हो जाएगा और यहाँ d by d x of x square यही होगा ना। तो इसको हम लोग एफ डैश एक्स से दिखाते थे, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू एक्स हो गया, यही आपका आंसर। उससे कई गुना ज्यादा आसान आपको ये लगने वाला है। तो आइए फटाफट से डियर स्टूडेंट्स हम लोग समझते हैं कि किस तरीके से इसका डिफरेंशिएशन किया जाता है। देखो पहले एक एग्जांपल लेते हैं। सपोज करिए यही है हमारा वेक्टर आर है हमारा is equal to t square plus five है और <coughs> आई वेक्टर है और प्लस में टू टी स्क्वायर और हमारे पास जे वेक्टर है और प्लस टी है और क्या है <coughs> के वेक्टर है, और हमें क्या करना है, इसको डिफ्रेंशिएट करना है। ध्यान दीजिएगा, इसको हमें <coughs> डिफ्रेंशिएट करना है और हमें d vector r upon d t find करना है। अर्थात इस दिए गए वेक्टर फंक्शन को हमें टी के रिस्पेक्ट में क्या करना है डियर स्टूडेंट, डिफ्रेंशिएट करना है। तो कैसे करेंगे, देखो ऑपरेटर लगाइए, <coughs> क्या आएगा, d vector r by d t. अब यहां देखना, <coughs> यहां लिखा जाएगा d by d t of t square plus five i vector plus d by d t of two t square j vector plus d by d t of k vector. इतना समझ में आया। अब देखो ये जो आई जे और के दिख रहा है इसका डिफ्रेंसिएशन नहीं होगा, यही जो आप देख रहे हो t square plus five two t square और टी, इसी का डिफ्रेंसिएशन किया जाएगा। सॉल्व करोगे तो आपको क्या मिलेगा, d r by d t मिलेगा। अब यहां देखो टी स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन टू होता है और फाइव का जीरो, तो कितना आ जाएगा यहाँ टू टी और वेक्टर आई या आई कैप जो भी लिखो, प्लस में टू टी स्क्वायर मतलब फोर टी यहाँ हो जाएगा, तो फोर टी और वेक्टर जे हो जाएगा, प्लस टी का वन होता है तो केवल क्या बचेगा, वेक्टर। ये देखिए इसका एक बारी क्या हो गया है, डिफरेंशिएशन डियर स्टूडेंट्स हो गया है। तो आपको, अ, यहां पर ये इसका सदिश अवकलन हुआ है, क्योंकि ये सदिश राशि थी इसलिए इसका अवकलन क्या हो गया, सदिश अवकलन हो गया है। अब आपको याद होगा जब आप सभी लोगों ने फर्स्ट सेमेस्टर में अवकलन अर्थात डिफरेंशिएशन पढ़ा था तो आपको सिखाया गया था कि अगर दो फंक्शन प्लस में होंगे तब उनका डिफरेंशिएशन कैसे होगा, दो फंक्शन माइनस में हो तो उनका डिफरेंशिएशन कैसे होगा, दो फंक्शन मल्टीप्लाई में हो तो उनका डिफरेंशिएशन कैसे होगा, दो फंक्शन अगर एडिशन में होंगे तो उनका डिफरेंशिएशन कैसे होगा, मल्टीप्लिकेशन में होंगे तो डिवीजन में होंगे तो कैसे होगा, ये सब चीजें बताई गई थी। तो वही यहाँ पर भी अप्लाई होगी, लेकिन वेक्टर्स के लिए कुछ अलग कंडीशन देखे। अगर ये स्केलर मिला यहाँ पर तो वही सेम कंसेप्ट लगा, लेकिन वेक्टर वेक्टर के साथ मल्टीप्लाई में होगा तो आपको पता है उसमें डॉट प्रोडक्ट भी होता है, क्रॉस प्रोडक्ट भी होता है, तो वहां पर किस तरीके से किस कंसेप्ट का यूज करते हैं पहले उसको समझ लीजिए, फिर अभी आपको बेहतर तरीके से समझ में समझाते हैं।
ये तो मैंने एक छोटा सा एग्जांपल लिया, ये आंसर हो गया, इसका सदिश अवकलन हो चुका है। अभी धीरे धीरे आपको टॉपिक के अंदर लेके चल रहे हैं, सारी चीजें समझ में आ जाएगी, बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा। बहुत छोटा सा चैप्टर है, बहुत ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं, आराम से समझ लीजिए और कुछ बेहतरीन क्वेश्चन आप लोगों को सॉल्व करा दूंगा, ये चैप्टर समाप्त हो जाएगा, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, आराम से समझ चलिए। बस टॉपिक है डियर स्टूडेंट्स, सदिशों के फलनों के अवकलन के महत्वपूर्ण नियम। <clears throat> पहले एक चीज देखिए डियर स्टूडेंट्स, जैसे हमारे पास वेक्टर आर है, अगर इस वेक्टर आर का एक बार टी के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करते हैं तो ये वेलोसिटी को दिखाता है। किसको दिखाता है? वेलोसिटी को। और इसको एक बार और डिफ्रेंशिएट कर दें d two vector r upon d t two, तो ये जो है एक्सीलरेशन को दिखाता है, ठीक है, एक्सीलरेशन को दिखाता है। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, मैं इसको पहले भी आप लोगों को बता चुका हूं कि अगर ये विस्थापन है, विस्थापन और यहाँ समय है, तो विस्थापन बटे समय जब होता है वो वेलोसिटी हो जाता है। मतलब ये कहता है विस्थापन परिवर्तन की दर वेलोसिटी है, और ये दोबारा डिफरेंशिएशन होता है वेलोसिटी परिवर्तन, वेग परिवर्तन की दर आ गई, तो वेग परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं? त्वरण अर्थात एक्सीलरेशन कहते हैं। अभी इसके भी क्वेश्चन कुछ पूछे जाते हैं तो उसको हम अभी बाद में चर्चा करेंगे, अभी इसके बारे में सोचिए आप लोग। अभी आइए सदिश फलनों के अवकलन के नियम, ध्यान दो, सदिश फलनों, सदिश फलनों के अवकलन के नियम, ठीक है। जो सदिश फलन होते हैं उनका अवकलन करते समय किन नियमों का हम लोग यूज करते हैं। Rules, rules of differentiation, differentiation of vector functions. Vector functions को डिफरेंशिएट करने के लिए हम लोग किस रूल का, किन रूल का यूज करते हैं, ये हम लोग यहां पर समझने वाले हैं। पहली कंडीशन देखिए डियर स्टूडेंट्स, देखिए ध्यान से, <clears throat> यहां पहले देखिएगा, जैसे यदि लिखा हुआ है, यदि वेक्टर एफ इक्वल है वेक्टर एफ वन, ठीक है, I vector plus F two J vector plus F three K vector, इस तरीके से लिखा हुआ है, और इसे हमें क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करना है। सपोज करिए यहाँ टी भी लगा दीजिए कि ये टी का फंक्शन है तो ठीक रहेगा, यहाँ भी टी फिर से लिख देते हैं, वैसे भी रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कौन सा ऑपरेटर लगाएं कंफर्म नहीं होगा ना, तो यहाँ पर लिख देंगे एफ वन टी आई हो जाएगा, ठीक है, और प्लस में क्या हो जाएगा डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर, यहाँ पर फिर क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पर एक सम, एक चीज समझिए, यहाँ वेक्टर का साइन लगाइए, यहाँ मत लगाइए, क्योंकि यहाँ जो एफ है वो किसी और का फंक्शन है, ये वेक्टर एफ जो है जो है वेक्टर फंक्शन है, लेकिन यहाँ ये स्केलर है, तो यहाँ मत लगाइए। एफ वन T vector I plus F two T vector J plus F three T vector K हो जाएगा। समझ आ रहा है? <clears throat> ये क्योंकि ये सब स्केलर फंक्शन होंगे ना, ये वेक्टर फंक्शन नहीं होंगे। जैसे ये टी का फंक्शन है टी, और ये जो है वेक्टर फंक्शन है, तो पूरा वेक्टर है लेकिन ये अलग अलग स्केलर है। स्केलर, ये हमारे जो स्केलर फंक्शन है, इन स्केलर फंक्शन के साथ ये जो वेक्टर क्वांटिटी लग गई, इसलिए वेक्टर फंक्शन बन गया है। समझ रहे हो ना? अब इसको डिफ्रेंशिएट करना है तो देखना ध्यान से, d by d t of vector F T क्या होगा, देखना ध्यान से। यहां लिखा जाएगा d by d t of F one T का डिफ्रेंशिएशन होगा, आई वेक्टर वैसे ही रहेगा, plus d by d t of F two T का डिफ्रेंशिएशन होगा, जे वेक्टर वैसे ही रहेगा, plus d by d t of F three T vector का डिफरेंस, इसका डिफ्रेंशिएशन होगा और वेक्टर के वैसे ही रहेगा। ये इसका रूल होता है। ये इसका क्या होता है डियर स्टूडेंट्स, रूल होता है। इस चीज को आप लोग पहला ध्यान रखिएगा। अभी मैंने जैसे करके दिखाया था, इसी का जो स्केलर फंक्शन उसी का डिफरेंशिएशन होता है। आई जे ऐसे लगे रहते हैं, इनको आई कांस्टेंट, क्योंकि ये कांस्टेंट होते हैं ना, ये बार बार बाहर आते रहते हैं, इनका डिफरेंशिएशन नहीं होता है। एट लास्ट जब बचते हैं तो यहाँ नोट पॉइंट मैं लिख देता हूँ, नोट में आप लिख लीजिएगा d by d t of I equal d by d t of J, ठीक, और equal d by d t of K. इन सब का डिफ्रेंसिएशन जीरो होगा कहीं अगर सिंगल अकेले आएंगे तो, क्योंकि ये सब क्या होते हैं, कॉन्स्टेंट्स होते हैं। इस चीज को आप लोग ध्यान रखिएगा। इसको नोट पॉइंट में आप लोग अभी देखो क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे ना, बेहतर तरीके से क्लियर हो जाएगा, अभी आप समझते चलिए बस। ये हो गया आप लोगों का पहला रूल, है ना, पहला रूल। अब दूसरा देखिए ध्यान से, दूसरा रूल समझिए। देखिए यदि वेक्टर एफ जी एच, ध्यान दो, अब अगर हम कह दें यदि vector F G H function है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, ध्यान दीजिए, कहते हैं यदि वेक्टर एफ वेक्टर जी तथा वेक्टर एच फलन हो, क्या हो, फलन हो। जब फलन हो, और कैसे फलन हो डियर स्टूडेंट्स, अवकलनीय फलन हो। या एक काम करिए, ऐसे ना लिखिए आप लोग, इधर समझिए, आप सिंपल सा रूल देख लीजिए। देखिए ध्यान से, जैसे d बाई डी टी अगर लिखा होगा, एफ प्लस माइनस जी लिखा होगा, ध्यान देना सभी लोग, वेक्टर फंक्शन लिखा होगा, तो हम लोग क्या करेंगे, वेक्टर फंक्शन अलग अलग हैं, ये वेक्टर फंक्शन अलग है, ये वेक्टर, तो इनका अलग अलग डिफ्रेंसिएशन हो जाएगा, d by d t of vector F plus minus d by d t of vector G. इसका मतलब ये है कि दो अलग अलग सदिश फलन अगर प्लस में लिखे हुए हैं तो उनका अलग अलग डिफ्रेंसिएशन किया जा सकता है। ठीक, अब तीसरा रूल समझिए, लिखा है कहीं d by d t of phi और वेक्टर एफ टी लिखा है, तो फाई अगर कांस्टेंट है तो ये बाहर होगा और d by d t of F T जो है आपका वेक्टर एफ टी जो है इसका डिफ्रेंसिएशन डियर स्टूडेंट्स वहां पर कर लिया जाएगा। एफ टी का हो या वेक्टर एफ का हो तो ये इसका डिफ्रेंसिएशन यहाँ पर कर लिया जाएगा। तो ये तो हो गया रूल, ये हो गया प्लस माइनस का। अब हम थोड़ा समझ लेते हैं मल्टीप्लाई का। डॉट प्रोडक्ट के लिए अलग रूल होगा और उसके लिए अलग होगा। देखिए ध्यान से, डॉट प्रोडक्ट के लिए पहले देखते हैं। जैसे d by d t of vector F dot vector G लिखा हुआ है, तो इसके लिए रूल क्या होगा, ध्यान से समझिएगा सभी लोग। इसके लिए रूल क्या होगा डियर स्टूडेंट्स, वही जो आप लोग पढ़ते हैं, एफ पहला फंक्शन, दूसरे का हम कर देंगे डिफरेंशिएशन, समझ आ रहा है, और प्लस दूसरा फंक्शन और पहले का हम लोग डिफरेंशिएशन क्या यहाँ पर कर देंगे डियर स्टूडेंट, डिफरेंशिएशन। ये यहाँ पर क्या हो जाएगा, रूल हो जाएगा। इस चीज को आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। अब ये तो डॉट प्रोडक्ट के लिए हो गया। अगर हम यहीं पर क्रॉस प्रोडक्ट की बात कर लें तो हो जाएगा d by d t of vector F cross vector G अगर है तो इसके लिए क्या होगा, देखो यहां लिखा जाएगा, ध्यान देना, यहां पर वेक्टर एफ क्रॉस लिखा जाएगा, d by d t of vector G होगा प्लस वेक्टर जी लिख करके cross d by d t of vector F हो जाएगा। तो आप देखेंगे कि इसके पहले जो डिफ्रेंसिएशन का प्रोडक्ट रूल हम लोगों ने सीखा है वही है ये डियर स्टूडेंट्स, और कुछ खास नहीं है। तो बस इतने से रूल्स हैं जिन्हें हमें फॉलो करना है। ये कंसेप्ट जो अभी तक मैंने आप लोगों को सिखाया है, अगर आपको कुछ कुछ कम भी समझ में आया है तो आप टेंशन मत लीजिए। अब मैं चल रहा हूँ क्वेश्चन सॉल्व करवाने, ठीक है। जैसे ही मैं आपको क्वेश्चन सॉल्व करवाना स्टार्ट करूंगा, क्वेश्चन जैसे ही आप लोग सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे आपको सारे टॉपिक अपने आप क्लियर होते चले जाएंगे। आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा, जैसे डिफ्रेंसिएशन करते थे वैसे ही हम लोगों को करना है। ये लेक्चर आप लोगों के लिए बहुत आसान पड़ेगा, आप टेंशन न लीजिए, ठीक है। आइए पहले क्वेश्चन से डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर हम शुरुआत करते हैं एक बेहतरीन क्वेश्चन से। देखिए ध्यान से क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, आराम से समझिएगा, सारे क्वेश्चन को हमारे साथ सॉल्व करिएगा और नोट भी कर लीजिएगा, जिससे आपको प्रॉब्लम ना हो आगे चल के, ठीक है, दोबारा ना पढ़ना पड़े। क्वेश्चन देखो डियर स्टूडेंट्स, यहां पे लिखा हुआ है यदि vector r is equal to log one plus t square और आई वेक्टर है और प्लस में साइन टी लिखा हुआ है, जे वेक्टर है और माइनस में टी स्क्वायर लिखा है और के वेक्टर है। तो, तो देखो हमें क्या क्या ज्ञात करना है, थोड़ा देख लो। तो पहला आपको यहां पर ज्ञात करना है dear students d vector r by d t, सदिश अवकलन यहां होगा। सेकेंड हमें इसका ज्ञात करना है, दोबारा अवकलन करना है, ठीक है, सेकेंड टाइम भी डिफरेंशिएशन करना है। D t two r upon d t two हमें फाइंड करना है। थर्ड जो है डियर स्टूडेंट्स इसका मैग्नीट्यूड फाइंड करना है, d vector r by d t और थर्ड जो है हमें, सॉरी फोर्थ जो है हमें d two vector r by d t two का भी हमें मैग्नीट्यूड अर्थात मॉडुलस फाइंड करना है। आइए समझते हैं, बहुत ही आसान क्वेश्चन है और देखते हैं कैसे इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। देखो सबसे पहले हम एक बार डिफ्रेंशिएट करेंगे तब उसका मैग्नीट्यूड निकाल लेंगे, या अलग-अलग पहले आप लोग एक बार डिफ्रेंशिएशन, ये देखो एक बार डिफ्रेंशिएशन है, एक बार दो बार डिफ्रेंशिएशन है। तो आइए समझते हैं सोल्यूशन। अब यहीं से आपको डियर स्टूडेंट समझने की आवश्यकता है, ध्यान से आप लोग समझेंगे इसको तो बेहतर होगा आप लोग। आप कहोगे सिंस वेक्टर आर जो है वो कितना गिवन है, लॉग गिवन है, one plus t square i vector है, है ना, प्लस में साइन टी जे वेक्टर है, minus t square k vector है। अब इसको जब डिफ्रेंशिएट करोगे तो d vector r by d t, यही तो होगा, d vector r by d t आपका हो जाएगा। अब यहां होगा d by d t of log, ध्यान देना, one plus t square i vector plus में यहां पर d by d t of sine t और जे वेक्टर होगा, minus d by d t of t square k vector. ये जो आई जे के लिखा है इसके बारे में सोचिए ही मत, अकेला आएगा जीरो लिख देना, नहीं तो ऐसे उसको लिख चलना। आपको मेन डिफरेंशिएशन इसका करना है जो टी का फंक्शन है, समझ रहे हो ना। अब देखो दिस इंप्लाइज दैट आपको मिलेगा d r by d t equal to, अब ये लॉग एक्स है, है ना, लॉग चेन रूल लगेगा, इसका डिफरेंशिएशन क्या होगा, one upon one plus t square, लेकिन d by d t of one plus t square फिर से करना पड़ेगा और वेक्टर आई यहां लग जाएगा। साइन टी का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा बच्चों, कॉस टी, जे से मतलब नहीं, वो ऐसे लगा रहेगा यहाँ पर, ठीक है, और माइनस टी स्क्वायर कितना होगा, टू टी होगा, और के वेक्टर यहाँ पर लगा रहेगा इस तरीके से, समझ रहे, आराम से करते चलिए। This imply that d vector r by d t equal to, अब इसका डिफरेंशिएशन वन होगा, इसका कितना होगा बताइए, टू टी, तो यहाँ आएगा two t upon one plus t square, समझ रहे हो, <clears throat> ठीक है। और ये चीज जो है ये हमेशा रहेगा, आ, वेक्टर आई यहाँ लिखा जाएगा, प्लस में कितना हो गया डियर स्टूडेंट्स, कॉस टी हो गया, और वेक्टर कितना हो गया, जे हो गया, माइनस में टू टी हो गया और वेक्टर के हो गया, ठीक है। इतना अच्छा है। इसमें क्वेश्चन में एक चीज और लिखा है, ये सारे बर, ये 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 यहां लिखा है के मान, सुनो क्वेश्चन में के मान टी बराबर, ध्यान देना सभी लोग, टी बराबर जीरो पर ज्ञात कीजिए, जीरो पर ज्ञात कीजिए, मतलब ये सारी वैल्यू निकालनी तो है हमें, लेकिन ये सारी वैल्यूज हमें कहां फाइंड करनी है, जीरो पर फाइंड करनी है, तब तो आसान हो गया। अब देखिए यहां पर ऐसे लिखेंगे d vector r by d t, यहां सफिक्स में लिखिएगा at r is equal to कहां पर करना है, सॉरी are नहीं टी है, टी इज इक्वल टू जीरो पर हमें ज्ञात करना है। तो जीरो यहां जहां टी है रख दीजिए, यहां रखेंगे ये जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो, यहां लिखा जाएगा कास जीरो और यहां आ जाएगा वेक्टर जे।
और माइनस में कितना आ जाएगा बताइए मुझे, यहाँ पर आपका हो जाएगा, जब रखेंगे तो ये भी जीरो हो जाएगा, तो कॉस जीरो की वैल्यू वन होती है, तो फाइनली आपको जो मिलेगा d vector r by d t at t equal to zero जो मिलेगा वो केवल और केवल आपको जे मिलेगा। ये आप सभी लोगों का पहला आंसर आ चुका है। जैसे आप डिफ्रेंसिएशन में नहीं करते थे, डिफ्रेंसिएशन करने के बाद किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर उसकी वैल्यू पूछता था। देखो मैं समझा रहा हूं आपको, नहीं समझ में आ रहा है तो, जैसे f x equal to x square हुआ तो आपसे कह रहा था एक्स इक्वल टू टू पर इसका एफ डैश, या आपसे पूछा था एफ डैश टू निकालो, तो इसको आप लोग एक बार डिफ्रेंशिएट करते थे तो f dash x equal to two x आता था, तो एफ टू निकालने के लिए यहीं टू नहीं रख देते थे तो फोर आता था। वैसे इसमें भी करना है डिफ्रेंसिएशन, यहाँ पे इसका वेक्टर डिफ्रेंसिएशन कंप्लीट हुआ तो रिजल्ट जो आया है उसका टी इक्वल टू जीरो पे वैल्यू निकालना है। अब केवल d vector r by d t निकालना होता तो यहाँ पर काम खत्म हो जाता, डिफ्रेंसिएशन तो यहाँ हो गया, लेकिन इस डिफरेंशियल कोएफिशिएंट की वैल्यू हमें जीरो पर फाइंड करनी थी, वो हम लोगों ने यहाँ पर फाइंड कर लिया। आइए आगे बढ़ते हैं डियर स्टूडेंट्स, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन ऐसे आते हैं आपके एग्जाम में और बहुत आसान भी आपको लग रहा होगा। अगर जिनको डिफ्रेंसिएशन आता है उनको ये बहुत आसान लगता है, डिफ्रेंसिएशन नहीं आता तो टफ लगना ही लगना है, सिंपल सी बात है। डिफ्रेंसिएशन नहीं आता तो हमने पढ़ाया है, सीख लीजिए आराम से जाकर के। अगेन फिर से देखिए सेकेंड पार्ट देखते हैं, इसमें d two r by d t two निकालना है, तो यहीं से उठाइए सभी लोग, कहाँ से, ये देखिए आपको यहाँ मिला है ना d vector r by d t जो हमें मिला है, ये कितना मिला है dear students, two t upon one plus t square i vector मिला है, और प्लस में यहाँ पर कॉस टी जे वेक्टर मिला है और माइनस में टू टी के वेक्टर मिला है, है ना। अब इसी को हमें क्या करना है, एक बार फिर से डिफ्रेंशिएट कर देना है। तो कैसे करेंगे बताइए, इसको हमें करना पड़ेगा। देखो क्या होगा, ये हमारा होगा d two vector r upon d t two, जब करेंगे तो इसका डिफ्रेंशिएशन होगा डी बाई डी टी, दोबारा कर रहे हैं two t upon one plus t square, ये टू दिक्कत कर रहा हो तो टू को बाहर लिख लो, और यहाँ हो गया vector i plus d by d t of cos t vector j हो गया, minus d by d t of two t और वेक्टर के हो गया। इसी को हमें क्या करना, सॉल्व करना है। सॉल्व करते चलिए, this implies that d two vector r upon d t two जब आप निकालेंगे तो अब यहां देखो, यहां क्या लगेगा, भाग का सूत्र लगेगा। तो सूत्र क्या होता है, हर, हर माने one plus t square, d by d t of t minus t होता है, और d by d t of one plus t square, यही रूल होता है। अपान में वन प्लस टी स्क्वायर का होल स्क्वायर हो जाएगा, इसका काम तो खत्म हो गया, ठीक है, इसको अलग कर लीजिए। अब अच्छा यहाँ पे आई भी रहेगा, वेक्टर आई यहाँ रहेगा। अब कॉस टी का माइनस साइन टी होगा तो माइनस साइन टी लिख देंगे और वेक्टर जे लिख देंगे। अब यहाँ टू टी, टू बाहर होगा, टी का वन हो जाएगा, यहाँ माइनस टू वेक्टर के जाकर के आपका बच जाएगा। समझ में आ रही बातें? चलिए समझते एक बार इसको थोड़ा सा सॉल्व करते हैं हम लोग। This imply that d two vector r upon d t two जब निकालेंगे तो हमें क्या मिलेगा, टू यहाँ है, टी का डिफ्रेंशिएशन कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, ध्यान समझना वन हो जाएगा, इसको छोड़ो तो बचा कितना, one plus t square minus इसका जीरो इसका टू टी, तो मतलब यहाँ हो जाएगा माइनस टू टी स्क्वायर। कुल मिलाकर इसको हटा करके हम वन माइनस टी स्क्वायर लिख सकते हैं upon one plus t square का होल स्क्वायर यहाँ पर डियर स्टूडेंट्स हम लोग लिख सकते हैं, और यहाँ हम लोग वेक्टर आई लिख सकते हैं, माइनस में sine t vector j minus two vector k यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं। अब इसी की वैल्यू हमें कहाँ फाइंड करनी है, जीरो पर। आइए अब इसकी वैल्यू जीरो पर फाइंड कर लीजिए। Now d two vector r upon d t two जब निकालेंगे, कहाँ पे निकालेंगे sir, t equal to zero पर। जीरो रखने पर ये सारे के सारे क्या हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे, नहीं होंगे सर। देखो क्या बचेगा, यहाँ टू बचेगा, ये वन माइनस जीरो वन बचेगा, वन, तो कुल मिला के वन बचेगा, टू यहाँ बच गया, मतलब क्या बचा, टू वेक्टर आई बचा है, और माइनस में साइन जीरो की वैल्यू ये जीरो हो जाएगा, और माइनस में टू वेक्टर के बचेगा, ये इसकी डियर स्टूडेंट्स क्या हो जाएगी, वैल्यू हो जाएगी d two r upon d t two की, किस पर वैल्यू हो जाएगी भैया, टी इक्वल टू जीरो पर two vector i minus two vector k. अभी ये पहला पार्ट और दूसरा पार्ट डियर स्टूडेंट सॉल्व हुआ है। I hope आपको समझ में आया, इतना समझ में आया सभी लोगों को, आराम से क्लियर हो गया होगा। ये पहला क्वेश्चन था, अभी और भी क्वेश्चन सिंप्लीफाई करेंगे, सब बेहतर तरीके से समझ में आएगा, टेंशन न लीजिए। अब सुनिए इसका मॉडुलस निकाला। इधर देखिए, जैसे अगर हमें कोई vector X I cap plus Y J cap plus Z K cap मिलता है तो हम इसका मैग्नीट्यूड कैसे निकालते हैं, under root x square plus y square plus z square से तो निकालते हैं, तो वैसे इसका भी निकाला जाएगा। इधर से मैं इरेज करता हूं, आप टेंशन मत लीजिए, अभी कुछ क्वेश्चंस हम लोग और डिस्कस करेंगे ना, तो सारे टॉपिक आप सभी लोगों के अपने आप क्लियर हो जाएंगे। अब आइए ध्यान से देखिए, अब हम यहाँ थर्ड पार्ट देखेंगे। देखो ध्यान से, since d vector r by d t जो हम लोगों ने फाइंड किया है वो कितना फाइंड किया है, two t upon one plus t square है, और प्लस में कितना है, कॉस टी है, जे है और यहाँ आई है, और माइनस में टू टी वेक्टर के है। अब हमें इसी का क्या निकालना है, मैग्नीट्यूड। तो जब मैग्नीट्यूड निकालेंगे तो देखो क्या होगा, कोफिशिएंट ऑफ आई मतलब two t upon one plus one plus t square का whole square plus cos square t और प्लस माइनस टू टी का होल स्क्वायर, यही तो होगा ना। अब इसकी वैल्यू निकालनी तो है हमें, लेकिन कहाँ निकालनी है सर, टी इक्वल टू जीरो पर। तो चलिए इसी में हम लोग लिख देंगे टी इक्वल टू जीरो। कैसे, d vector r by d t At t equal to zero. आराम से समझिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास डियर स्टूडेंट्स हो रही है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका, देखो ये तो जीरो हो गया और कास स्क्वायर टी मतलब ये वन हो गया, यहाँ भी जीरो, तो कुल मिलाकर के d vector r by d t जो है at t equal to zero वो हम लोगों का कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। ये आपके थर्ड क्वेश्चन का डियर स्टूडेंट्स क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। मुझे भरोसा है कि आप सभी लोगों को ये समझ में आ चुका होगा। अब आइए अगेन फिर देखिए, आपको अब इसका मैग्नीट्यूड निकालना है। इसका मैग्नीट्यूड मैं यहां पर डायरेक्ट लिख देता हूं। देखो डी टू आर जहां है उसी का हमें क्या निकालना है, मैग्नीट्यूड। यहां तक हो गया ना, देखिए ध्यान से। नाउ नाउ अगेन फिर से देखिए आप सभी लोग, इजी है ना, थोड़ी सी प्रोसेस लेंदी है लेकिन ये बहुत इजी कंसेप्ट है, आसानी से आप लोग समझ पा रहे होंगे। देखिए सिंस आपको d two vector r upon d t two जो है वो आपको कितना गिवन है बताइए, टू आया है और one minus t square upon one plus t square का होल स्क्वायर आया है और माइनस में यहाँ आई लिख दीजिएगा, वेक्टर आई, माइनस नहीं तो सब गड़बड़ हो जाएगा, साइन टी वेक्टर जे लिखा हुआ है, माइनस टू वेक्टर के लिखा हुआ है। अब इधर देखिए d two vector r upon d t two है ना, ये लिखेंगे और हम एक काम करेंगे, इसमें डायरेक्ट टी इक्वल टू नहीं रहने दो, इसको जब करोगे तो अंडर रूट में कितना आएगा, देखो ये होगा two into one minus t square upon one plus t square का होल स्क्वायर ये होगा, और प्लस में यहाँ माइनस साइन टी का होल स्क्वायर, माइनस में यहाँ पे माइनस प्लस में माइनस टू का होल स्क्वायर, यही हो जाएगा। अब इसी को हम लोग क्या करेंगे डियर स्टूडेंट, सिंप्लीफाई कर लेंगे और हम सभी लोगों का हमारा रिजल्ट मिल जाएगा। ध्यान से समझते चलिएगा। तो क्या मिला, d two vector r by d t two जो आपको मिल रहा है कहाँ पे, टी इक्वल टू जीरो पर हम फाइंड करेंगे। तो देखो यहाँ जीरो जीरो कुल मिला के यहाँ कितना बचेगा, टू का स्क्वायर हो जाएगा, मतलब यहाँ हम फोर लिख दें और ये तो जीरो हो जाएगा और यहाँ पर भी लिख दें फोर, इसका मतलब रूट एट आएगा, इसका मतलब टू रूट टू जो है डियर स्टूडेंट्स इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। और जहां तक मैं देख पा रहा हूं यही आंसर आ रहा है। कितना इजी है डिफरेंशिएशन, कौन सा डिफरेंशिएशन, वेक्टर डिफरेंशिएशन कितना इजी है, कुछ कुछ आपको समझ में आया होगा। और आपको बता दें डियर स्टूडेंट्स कि ये सारे क्वेश्चंस जो यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ डिस्कस कर रहा हूँ ये एग्जाम में पूछे गए हुए क्वेश्चंस हैं, तो अभी इसको आप फटाफट से नोट कर लीजिए। इसी तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। बाकी और भी क्वेश्चन मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने चल रहा हूं जिनके आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है। फटाफट से सारे कंसेप्ट को समझते चले। कुछ लोग क्लास छोड़ के भाग रहे हैं, पता नहीं उन्हें क्या चाहिए, कैसे आप लोगों की तैयारी होगी, मैं समझ नहीं पा रहा हूं। इतनी मेहनत से आप सभी लोगों को पढ़ाया जा रहा है। जितने लोग क्लास में आते हैं ना उनको लाइक करने भी में भी लालच लगती है। सोचो मैं आपको फ्री में पढ़ा सकता हूं, मेरी इतनी मेहनत लग रही है, आपको केवल टच करना है, लाइक करना है, वो बच्चे लाइक भी नहीं करते।
ऐसा नहीं करना चाहिए। एक बटन दबा करके शेयर करना, उसको शेयर कर देने से आपका शायद कोई नुकसान नहीं होगा और मेरा थोड़ा सा फायदा हो जाएगा। जब मैं आपके फायदे के लिए इतना कर सकता हूं तो मुझे समझ में नहीं आता कि आप मेरे फायदे के लिए इतना भी नहीं करेंगे। नहीं करिए भाई, क्या करना है। आप सोच रहे होंगे सर की गर्ज है, पढ़ा रहे हैं, तो ठीक है, सोचिए भाई, कोई बात नहीं है, करते रहिए आप लोग, हम तो पढ़ाएंगे ही, ठीक है। चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। डियर स्टूडेंट्स, आपकी बुक में कुछ एग्जाम्पल्स भी होंगे, उनको भी आप थोड़ा सॉल्व करिएगा। क्वेश्चन देखिएगा, ये हमारा क्वेश्चन नंबर सेकेंड होगा। देखिए क्या है, कह रहे हैं यदि, ध्यान समझे सभी लोग, यदि वेक्टर आर, ठीक है, vector r is equal to log है और फिर लिखा है one plus t square vector i है, है ना, और प्लस में लिखा है साइन टी, ठीक है, और ये तो वही सेम क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट्स, अभी हमने जो सॉल्व किया इसी क्वेश्चन को यहाँ पर रिपीट कर दिया गया है और अलग तरीके से। जो जीरो पे वैल्यू पूछनी थी ना, वो जीरो पे ना पूछ करके केवल डिफ्रेंशिएट करने के लिए कह रहा है, तो बात तो एक ही हुई ना, क्यों हम लोग इसको सॉल्व करें, वही क्वेश्चन रिपीट हुआ है। अगला देखिएगा, यदि vector r is equal to t square vector i हो गया plus sine t vector j हो गया plus one minus t vector k हो गया, तो, तो क्या करना है थोड़ा देखिए, तो हमें निकालना है d r by d t तथा, तथा d two r by d t two, ठीक है, का मान ज्ञात कीजिए, का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। आइए ज्ञात करते हैं, आसान है, अब आपको समझ में आ गया होगा। यही ध्यान रखना है यार, आई जे के को कुछ समझना ही नहीं, टी मतलब यहाँ टाइम के लिए यूज हो रहा है आपके लिए, सिंपल सा अपना करते चले जा रहे हैं, क्या दिक्कत है इसमें। देखिए आइए ध्यान समझ समझिए ध्यान से, और इस यही सब आएगा आपके एग्जाम में, आसानी से आप उड़ा के आएंगे। सोल्यूशन में देखिए, since vector r equal to t square, यहाँ आई लिख लीजिएगा, वेक्टर आई है प्लस यहाँ पे साइन टी होगा, कितना गलत लिख रहे हो sir, sine t vector j होगा, साइन टी वेक्टर जे और प्लस वन माइनस टी यहाँ पर वेक्टर के है। और हमें क्या करना है डियर स्टूडेंट्स, इसे एक बार डिफ्रेंशिएट करना है और दो बार करना है फिर से। तो करिए d r by d t, जब आप करेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर d by d t of t square vector i को कुछ छेड़ना नहीं है, प्लस यहाँ पर क्या हो जाएगा बताओ, d by d t of sine t होगा और वेक्टर जी लिख दिया, जे लिख दिया जाएगा, plus d by d t of one minus t होगा और वेक्टर के यहाँ पर लिख दिया जाएगा। समझ आ रहा है, ध्यान दीजिए।
अब इसको करेंगे तो this implies that d vector r by d t हमारा निकलेगा, तो टी स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन टू टी होता है, तो टू टी लिखो और वेक्टर आई लिख दो, प्लस साइन टी का कॉस टी, तो यहाँ कॉस टी वेक्टर जे लिख दो, और वन का डिफ्रेंसिएशन जीरो, टी का माइनस वन, तो यहाँ माइनस वेक्टर के जाकर के आपके पास बच जाएगा। इतनी बात सबको समझ में आई। तो ये आपका पहला आंसर हो गया, यहाँ पर एक बार इसका डिफ्रेंसिएशन हो गया। अब इसका हम लोग क्या करेंगे, एक बार डिफ्रेंसिएशन और करेंगे। थोड़ा समझो, हमें क्या निकालना है, d two r upon d t two, इसका मतलब होता है d by d t of d r by d t, यही तो मतलब होता है इसका। तो इसी को फिर से डिफ्रेंशिएट करना है। This implies that d two vector r upon d t two equal to d by d t of, इसकी वैल्यू रखिए यहाँ पर two t vector i plus cos t vector j minus vector k हो जाएगा। अब सबका डिफ्रेंसिएशन करिए, this equal to d two vector r upon d t two equal to, अंदर जाएंगे तो <clears throat> टू टी का डिफ्रेंसिएशन ले जाइए अंदर, d by d t of two t vector i लिखिए plus d by d t of cos t vector j लिखिए minus d by d t of vector k लिखिए। समझ रहे हैं, आराम से समझते चलिए, बस ये समाप्त होने वाला है। This is equal to d two vector r upon d t two is equal to two t का डिफरेंशिएशन टू होगा, तो यहाँ क्या बचेगा, टू वेक्टर आई और कॉस टी का माइनस साइन टी, तो minus sine t j vector, और इसका डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, जीरो, ऐसा मैं आपको बता चुका हूं। तो फाइनली इसको हटा देते हैं और यही जो बचेगा यही आप सभी लोगों का आंसर हो जाएगा। आप देखिए कितना आसान सा क्वेश्चन था और I hope आप सभी लोगों को बेहतर तरीके से ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। फटाफट से इसको डियर स्टूडेंट्स आप सभी लोग नोट कर लीजिए, देन हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करके आप सभी लोगों को दिखाते हैं। इसको नोट कर लीजिए फटाफट से, बहुत ही इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है। और आपको बता दें कि इस चैप्टर में ना बस ऐसे ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चन यहाँ पर नहीं बनते हैं, बस ऐसे ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन आप सभी लोगों से आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को जो एग्जाम में पूछा जा चुका है। क्वेश्चन नंबर ये थ्री होगा आप लोगों का। क्वेश्चन लिखिएगा, यदि यहाँ पर लिखा हुआ है vector r equal to vector A e to the power n t, ठीक है, प्लस वेक्टर बी और, अ, e to the power minus n t, ठीक, जहां ध्यान रखना, जहां वेक्टर ए, वेक्टर ए तथा वेक्टर बी अचर सदिश हैं। ध्यान रखो क्या लिखा है, अचर सदिश हैं, अदर अचर सदिश हैं, तो, तो सिद्ध कीजिए कि, ध्यान दो लिखा है तो सिद्ध कीजिए कि, देखो हमें सिद्ध क्या करना है, सिद्ध करना है हमें कि d two vector r upon d t two जो होगा वो हमारा माइनस में n square vector r equal होगा जीरो के। ये हमें प्रूफ करना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूपी बीटीई की तरफ से 2009 में ये क्वेश्चन डियर स्टूडेंट्स पूछा जा चुका है, तो इंपॉर्टेंट है ये सभी लोगों को समझ में आ रहा होगा। आइए समझते हैं कैसे इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। देखिए अभी तक कांस्टेंट वेक्टर की जगह पर हमारे पास कौन आ रहा था, कांस्टेंट वेक्टर की जगह पे हमारे पास आई जे और के आ रहा था। अब उस कांस्टेंट की जगह पे यहाँ पर कोई और रख दिया गया, क्या रख दिया गया डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर वेक्टर ए वेक्टर बी का यूज कर दिया गया है। आई जे ना यूज करके यहाँ पर क्या यूज कर दिया गया है, क्या यूज कर दिया, वेक्टर ए और वेक्टर बी। तो वेक्टर ए और वेक्टर बी जैसे आई और जे को हम नहीं छेड़ते थे, उसे चलता रहता था, वैसे उसको उसके साथ भी हम छेड़छाड़ नहीं करेंगे, जैसे लिखा है वैसे उसको हम लोग चलने देंगे, अपना काम करेंगे। ठीक है, चलिए करते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं और देखते हैं कि कैसे इसको हम लोग सॉल्व कर सकते हैं और इसका आंसर डियर स्टूडेंट्स हमारा क्या आएगा ना। आंसर क्या है इसमें, तो प्रूफ ही करना है। फटाफट से समझते चलिए आप लोग, बहुत ही बेहतरीन लेक्चर हो रहा है और बहुत ही छोटा सा चैप्टर था तो आसानी से समाप्त भी हो जा रहा है। आइए समझिए, प्रूफ करते हैं इसको हम लोग ना। प्रूफ देखिए, आप कहोगे यहां पर सिंस, सिंस क्या है भाई, सिंस वेक्टर आर जो है वो इक्वल है वेक्टर ए के इंटू में e to the power n t के प्लस में वेक्टर बी के into e to the power minus n t, यही तो है ना। इसको डिफ्रेंशिएट करो, d vector r by d t equal to, ऐसे आप करोगे ना, इसको चाहो तो डाट है तो डाट प्रोडक्ट जो होता है डियर स्टूडेंट्स वो क्रम विनिमय होता है, तो क्रम बदल करके उसको लिखा जा सकता है, या क्रम बदल के नहीं भी लिखेंगे तो उससे आप लोगों को कोई समस्या नहीं होगी। आप यहां लिखिएगा, आ, क्या लिखेंगे, vector d by d t of vector A e to the power n t plus d by d t of vector B e to the power minus n t, यही हो जाएगा। सॉल्व करिए, this implies that vector d r by d t equal to vector A का होगा ना ई की पावर एन टी का, आपको पता है डियर स्टूडेंट्स ई की पावर एन टी ही हो जाएगा, और उसके बाद एन टी का फिर करोगे तो एन आ जाएगा, और यहाँ वेक्टर ए आपका लगा रहेगा। तो आप यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, वेक्टर ए, ठीक है, vector A N e to the power n t लिख सकते हैं, प्लस में यहाँ क्या लिखेंगे, यहाँ पर माइनस लग जाएगा, ध्यान दो यहाँ माइनस हो जाएगा, वेक्टर बी एन ई की पावर माइनस एन टी। कुछ कुछ समझ में आया सभी लोगों को? देखो वेक्टर बी वैसे ही रहेगा, ई की पावर एन टी का डिफ्रेंसिएशन ई की पावर एन टी, लेकिन माइनस एन टी का फिर से करना पड़ेगा, तो माइनस एन टी का कितना आएगा, माइनस एन, वो इसको माइनस कर देगा। एक बार डिफ्रेंसिएशन हो गया, अब इसका फिर से डिफ्रेंसिएशन आप लोग कर लीजिए। देखिए क्या आएगा, d two vector r by d t two equal to d by d t of Vector r n e to the power n t होगा और माइनस में d by d t of vector b n e to the power minus n t होगा, यही तो होगा ना। अब इसको आप लोग सॉल्व करिए। This implies that d two vector r upon d t two is equal to, देखो अब यहां पर ए का कुछ होगा नहीं, एन का होगा नहीं, e to the power n t का ई की पावर एन टी होगा और एन टी का फिर करोगे तो एन आएगा, तो यहाँ n square, A vector n square e to the power n t होगा और यहाँ आपकी बार माइनस से प्लस हो जाएगा और यहाँ आएगा बी वेक्टर एन स्क्वायर, ध्यान दो बी वेक्टर कितना आएगा डियर स्टूडेंट्स, एन स्क्वायर आएगा, सभी लोग ध्यान दीजिए, और इनटू में e to the power minus n t आ जाएगा। इतनी बातें समझ में आ रही हैं सभी लोगों को। अब आगे बढ़िए, इसके आगे सभी लोग ध्यान दें, क्या मिलेगा, d two vector r upon में डी टी टू हो जाएगा इक्वल टू, यहां देखो एन स्क्वायर कॉमन मिलेगा और क्या बचेगा, vector a e to the power n t और प्लस में हो जाएगा vector b e to the power minus n t. अब आप ध्यान दोगे तो यही वेक्टर आर की वैल्यू यहां पर गिवन थी, तो क्या मिला आपको, d two vector r upon d t two equal to n square vector r. अब इसको हम इधर लेकर के चले आए तो मिल जाएगा d two vector r upon d t two minus n square vector r equal to zero. और यही डियर स्टूडेंट्स हमें क्या करना था, प्रूफ करना था, ठीक है। बाकी आपको समझ में आ गया होगा, मुझे पूरा भरोसा है, बेहतर तरीके से सारे कंसेप्ट आप लोगों को समझ में आ रहे होंगे कि किस तरीके से हम लोग इस प्रकार के क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, क्या लॉजिक है इसके पीछे का, सब कुछ आप सभी लोगों को समझ में आ रहा होगा डियर स्टूडेंट्स। और इसी प्रकार के क्वेश्चंस जो है ना वो बार बार रिपीट होते हैं, वही क्वेश्चन ला करके एक्सरसाइज में दे दिया गया है, वही क्वेश्चन ला करके वहां दे दिया गया है, बार बार उसी तरह के क्वेश्चंस को ये लोग क्या करते हैं, रिपीट करते रहते हैं। तो आपको ज़्यादा इसमें परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। फटाफट से इसको नोट कर लीजिए आप सभी लोग। उसके बाद हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक दो क्वेश्चन और सॉल्व करा देते हैं और आराम से फिर आप लोगों का कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। बस एक क्वेश्चन और कराऊंगा बस, क्योंकि मुझे लगता है कि इसका मेन मतलब आप लोग समझ, देखो टॉपिक तो बहुत कुछ है बताने के लिए, लेकिन मैं इसका जो निचोड़ है वही आप लोगों को इसमें प्रोवाइड करा रहा हूं। जो क्वेश्चन आप लोगों को मैं जिस तरीके से पूछे जाएंगे ना उसी पर हम यहाँ पर डिस्कस कर दे रहे हैं, बाकी जो है ज़्यादा इसके डिटेल में हम नहीं जा रहे हैं। पहले एक बार मेन मेन क्वेश्चन हो जाए, फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठाएंगे, उससे से आपका ज़्यादा बेहतर से हो जाएगा। या तो एक काम करते हैं, हमको कुछ क्वेश्चन दे देते हैं ना, इसको टास्क में दे देते हैं, आप लोग थोड़ी सी प्रैक्टिस कर <coughs> प्रैक्टिस कर लीजिएगा। देखिएगा ध्यान से, यहां लिखिएगा यदि <coughs> vector r equal to five t square vector I है, ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं देना है आपको। टी स्क्वायर वेक्टर आई है माइनस टी वेक्टर जे है और प्लस में two T plus one vector K है, ठीक है। तो हमें ज्ञात क्या क्या करना है, देखो पहला आपको ज्ञात करना है D vector R by D T ज्ञात करना है। दूसरा जो आपको ज्ञात करना है वो D two vector R by D T two ज्ञात करना है। और तीसरा जो हमें ज्ञात करना है आपको पता है mod of D vector R by D T निकालना है। चौथा जो हमें निकालना है वो mod of D two vector upon D T two आपको निकालना है। इस तरह का मैं एक क्वेश्चन सॉल्व करा चुका हूं, तो मुझे भरोसा है कि आप सभी लोग इसको आसानी से कर सकते हैं और करके मुझे कमेंट सेक्शन में बता भी सकते हैं कि आपका आंसर कितना आएगा। क्लियर है? तो एक काम करते हैं, इसको आप लोग सॉल्व करेंगे। बाकी आप लोग को अगर कोई डाउट होगा इसमें, देखो क्वेश्चन तो इधर बहुत सारे दिए हुए हैं, लेकिन हमने ऐसा देखा है कि ये सब क्वेश्चंस आते नहीं हैं, इसलिए हम इस पे ज़्यादा फोकस नहीं कर रहे हैं। बस इसमें जितना बताना था मैंने बता दिया है। उसके बाद अभी मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का थोड़ा सा गेस पेपर वगैरह बनाऊंगा, तो उसके बिहाफ पर और क्वेश्चन इसमें सॉल्व करा दूंगा। नेक्स्ट लेक्चर में प्रयास करूँगा ग्रेडियंट डाइवर्जेंस तथा कर्ल आपको पढ़ा दिया जाए, थोड़ा डिटेल में पढ़ा दिया जाए, जिससे ये भी टॉपिक आपका ख़त्म हो जाए। बहुत ज़्यादा है नहीं, सब कुछ आसान है, आप लोग समझ लेंगे, आप लोग समझदार हो गए हैं, आराम से आप करते चलिएगा, समझते चलिएगा, सब कुछ समझ में आ जाएगा, वो हमारी जिम्मेदारी है। यह लेक्चर जो आपको प्रोवाइड कराया गया, इसमें जितना टॉपिक मैंने समझाया है तो आपको समझ में आया है या नहीं आया है, आपके हिसाब से कुछ मुझे और पढ़ाना चाहिए था, आपको लगता है कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक छूट गया है, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, उस पर मैं ज़रूर रिस्पांस दूंगा और प्रयास करूंगा उस टॉपिक को किसी लेक्चर में अलग से या उसको मैं प्रयास करूं। मैंने जितना सोचा, मैंने जितना देखा कि ये सब इंपॉर्टेंट को करा दिया जाए, मैंने आपको करा दिया है। बाकी डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ, तब तक के लिए शानदार रहिए और पढ़ते रहिए।